नमस्कार दोस्तों, envirocademy पे आप सभी का एक बार फिर बहुत बहुत स्वागत है। और जो cpcb में जो वैकेंसी आई है उसके syllabus को लेके बच्चे बहुत ज़्यादा कंफ्यूज्ड हैं कि जो इन्वायरमेंटल इंजीनियरिंग का टेस्ट होगा उसका syllabus क्या होगा और जो environmental science का एग्ज़ाम होगा उसका क्या syllabus होगा। तो अगर हम जो syllabus दिया है cpcb ने उसकी बात करें तो आप जो है यहाँ पे आ, ये पूरा syllabus देख पा रहे हैं। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि इन्वायरमेंटल इंजीनियरिंग के जो बच्चे हैं वो जो syllabus फॉलो करेंगे, बेसिकली वो syllabus जो रहेगा वो आपका बेस्ड होगा environmental science और इंजीनियरिंग का जो हमारा एग्ज़ाम होता है गेट का, उसके आधार पे। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे इन्होंने syllabus दिया हुआ है और यहाँ पे लिंक दिया हुआ है कि आप जो है कौन सा syllabus फॉलो करेंगे। तो सबसे पहले इन्वायरमेंटल इंजीनियरिंग के जो बच्चे हैं वो आपका जो गेट का syllabus है वो फॉलो करेंगे, environmental science और इन्वायरमेंटल इंजीनियरिंग का जो syllabus है। अब अगर हम बात करें environmental science के बच्चे, तो environmental science के जो बच्चे हैं उनके एग्ज़ाम में जो क्वेश्चन आएंगे उसका जो syllabus होगा वो डीयू का जो आपका environmental science का syllabus है उसके बेस पे पेपर तैयार किया जाएगा। यहाँ पे आप क्लियरली देख सकते हैं कि जो इन्होंने syllabus का लिंक दिया है वो दिया है W W W dot D U dot A C dot in. तो आप जैसे ही डी यू की वेबसाइट ओपन करेंगे, environmental science का जो डिपार्टमेंट है वहाँ पे जाएंगे, उसके बाद में आप वो syllabus देखेंगे और वो syllabus जो है फॉलो करेंगे जो इन्होंने क्लियरली कहा है। केमिस्ट्री के लिए देखो इन्होंने जो है क्लियरली कहा है कि आप जो है जो गेट का syllabus है 2022 का वो फॉलो करेंगे केमिस्ट्री के लिए, और environmental science के लिए आप जो है डीयू का जो syllabus है एमएससी का, ठीक है, वो फॉलो करेंगे। ठीक है बच्चों, तो बहुत ज़्यादा कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है। गेट जो है एग्ज़ामिनेशन जो है ये बेसिकली आपका जो केमिस्ट्री है उनको फोकस करके इन्होंने लिखा है। ठीक है, अभी जब पहले जब मैंने ये syllabus देखा था तो हमें भी यही लगा था जो है कि आपका जो गेट का एग्ज़ाम का जो syllabus है वो जो है वो ही एग्जैक्टली हमारे पेपर में आएगा। उसके बाद जो है मैंने इसको कंफर्म किया, ठीक है, और कंफर्मेशन के बाद में जो है यही चीज़ क्लियर हुई है कि जो हमारा कंफ्यूजन था कि इन्वायरमेंटल साइंस और इन्वायरमेंटल इंजीनियरिंग, क्या दोनों बच्चों को जो है गेट एनवायरमेंटल इंजीनियरिंग का ही syllabus पढ़ना है। तो यहाँ पे हम जो है एक्चुअल में ये जो इन्होंने कॉलम बनाए हैं ये आ, इसका जो विड्थ है ये आ, कम है, इस वजह से जो है बहुत ज़्यादा कंजस्टेड हो गया है ये और सही से नहीं दिखाई दे रहा है। बट हम जो है क्लियरली अब इसको समझ सकते हैं कि इन्वायरमेंटल इंजीनियरिंग के बच्चे जो हैं वो गेट इन्वायरमेंटल साइंस और इंजीनियरिंग का syllabus फॉलो करेंगे, और जो इन्वायरमेंटल साइंस का बच्चा है वो डीयू का जो syllabus है एमएससी का वो फॉलो करेगा। हमारे जो पेपर हैं दोनों अलग-अलग होंगे। इन्वायरमेंटल साइंस और इन्वायरमेंटल इंजीनियरिंग के लिए एक पेपर जो है नहीं आएगा, जैसा इन्होंने क्लियरली अलग-अलग syllabus मेंशन किए हैं। इस कॉलम में जो है केमिस्ट्री और इन्वायरमेंटल साइंस दोनों हैं, इस वजह से थोड़ा सा हम का जो है कंफ्यूज हो सकते हैं। बट हम देखें तो केमिस्ट्री के लिए इन्होंने क्लियरली जो है लिंक दिया है कि जो आपका गेट का syllabus है वो आप फॉलो करेंगे, और इन्वायरमेंटल साइंस के लिए इन्होंने जो है जो syllabus का लिंक दिया है वो है डीयू का, आपका एमएससी का। ठीक है बच्चों, तो आप वो syllabus एक बार देखेंगे, बहुत ही आसान है। यूजीसी नेट का जो syllabus है उसके साथ में जब आपसे कंपेयर करेंगे तो हमें बेसिकली इस एग्ज़ाम के लिए फोकस करना है पोल्यूशन पॉइंट ऑफ व्यू से, लेजिस्लेशन पॉइंट ऑफ व्यू से। ठीक है बच्चों, आ, बिल्कुल जो है पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड की क्या-क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं, क्या-क्या ड्यूटीज़ हैं, उन्हीं को ध्यान में रखते हुए हमें इसकी तैयारी करनी है। तो आपको जो है कुछ स्टैंडर्ड बुक्स हम बता देंगे, वो आप फॉलो कर सकते हैं। डेफिनेटली जब से ये नोटिस आया है बच्चे बार-बार जो है ये कह रहे हैं कि सर इमीडिएटली होली के बाद जो है बैच स्टार्ट कर दो, तो, तो थोड़ा समय लेते हैं, ठीक है, एक वीक का समय लेते हैं और पूरा का पूरा उसका एक लेआउट बनाते हैं डेफिनेटली बच्चों। ठीक है, जैसे ही हम आ, कोई भी बैच इनिशिएट करेंगे, शुरू करेंगे, आपको ज़रूर बताएंगे। तो इसमें आ, ऐसा बिल्कुल नहीं होगा कि हम जो है जब भी इसे स्टार्ट करेंगे तो जिस आपको जानकारी नहीं मिलेगी, बट अभी के लिए ठीक है आप जो है अपना पहले सबसे पहले डीयू का syllabus जो है वो डाउनलोड करो, उसके बाद में उस syllabus को देखो। और जो है अभी एक दो दिन होली भी है आपका, ठीक है, और हमारा नेट का जेआरएफ का भी एग्ज़ाम है, तो बहुत ज़्यादा हमें जो है पैनिक नहीं होना है, बिल्कुल एक सीक्वेंस से चलेंगे और बहुत अच्छा होगा, ठीक है। ये जो है चांसेस कम ही आते हैं, इतनी पोस्ट जो है आपको भी पता है कि बहुत ही कम निकलते हैं। अगर हम सही तरीके से इसकी तैयारी करेंगे तो डेफिनेटली हमें तो एक सीट चाहिए बच्चों, है ना। तो एक एक करके ही जो है आ, हम फोकस करेंगे कि अगर ये 24 सीट हैं, 24 सीट में से कुछ सीट जो है केमिस्ट्री की हैं, कुछ हमारी हैं, और इनमें से जो है हर एक बच्चे को तो केवल एक ही सीट चाहिए। तो अगर वो मेहनत करेगा तो बच्चों का ही सिलेक्शन होना है, ज़रूरी नहीं। अगर आपका एग्ज़ाम अच्छा होगा, इंटरव्यू आपका अच्छा होगा, ठीक है, तो मेरिट के बाद क्या बनेगा वो अलग बात है, बट जो है हमें पूरे हौसले के साथ में, पूरे कॉन्फिडेंस के साथ में सबसे पहले तैयारी जो है शुरू कर देनी चाहिए। आप नेट की तैयारी बहुत अच्छे से कर चुके हैं तो आपको बहुत ज़्यादा घबराने की ज़रूरत नहीं है, बस आपने जो है लगातार फोकस होकर अपनी तैयारी को कंटिन्यू रखना है, ठीक है बच्चों। गॉड ब्लेस you. जियो बच्चों।